So hey guys welcome back to this channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HUNTER 350 के कुछ पाँच छः मॉडिफिकेशन है जो आप अपने HUNTER 350 में ईजिली इंस्टॉल कर सकते हो। और आपने ये जो मॉडिफिकेशन है वो कहीं ना कहीं सोशल मीडिया मतलब इंस्टाग्राम में देखे ही होंगे। तो इनकी मैं आपको ऑनलाइन लिंक भी दूंगा कि आप कैसे इन्हें ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हो। और प्रीवियस वीडियोस में आप लोगों ने HUNTER 350 में बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है, इसलिए मैंने सोचा कि अभी HUNTER 350 से रिलेटेड अपन वीडियोस बनाते हैं। और जिस भी बाइक के मॉडिफिकेशन के बारे में अपन बात करेंगे उनकी जो ओनर की इंस्टाग्राम आईडी है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अभी रिसेंटली मैंने एक गोप्रो हीरो 12 भी परचेज़ किया है, क्योंकि मैं धीरे धीरे अब मोटो व्लॉग भी चालू करूँगा, बट फिर भी जो हमारा मेजर फोकस है वो मॉडिफिकेशन से ही रिलेटेड रहेगा। मतलब अपन अपने गोप्रो का यूज़ भी मॉडिफिकेशन से रिलेटेड वीडियोज़ बनाने के लिए ही करेंगे। और मैं कुछ इंस्टाग्राम में भी अब रील्स वगैरह डालना चालू करूँगा, तो अगर आप इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर सको तो फॉलो कर लेना। अभी रिसेंटली मैं कुछ पोस्ट नहीं करता हूँ, बट अब मैं पोस्ट करना चालू करूँगा, तो उसके लिए फॉलो ज़रूर कर लेना। मेरी भी इंस्टाग्राम की आईडी आपको डिस्प्ले हो रही होगी और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। सो जो पहला मॉडिफिकेशन है वो है CAFERACER handle bar का। अपन ने बहुत सारे handle bar देखे CAFERACER से रिलेटेड, मतलब जी टी सिक्स फिफ्टी का देखा और R one five V three का देखा, HUNTER 350 में इंस्टॉल हुआ। लेकिन ये जो मॉडिफिकेशन है वो एक रॉड टाइप का handle bar है। तो ओनर के इंस्टाग्राम में बहुत लोग उनसे पूछते हैं कि ये जो handle bar है वो किसका है। अभी वो रिसेंटली जो भी उन्होंने पोस्ट किया है उसमें वो रिस्पॉन्स नहीं देते हैं, बट पुराने जो पोस्ट हैं उनमें उन्होंने बताया था कि ये जो एक रॉड उन्होंने ली थी और ये कस्टम मेड handle bar है उसे बेंड करके बनाया हुआ है। लेकिन जब मैंने इस handle bar को पहली बार देखा था तो मुझे लगा था कि जो बजाज की एन वन सिक्सटी जो अभी मॉडल आना चालू हुआ है उसमें जो handle bar use होता है वो handle bar इसमें लगा हुआ है। तो मेरे हिसाब से अगर आप चाहो तो मतलब एन वन सिक्सटी के जो ये handle bar है आप अपने HUNTER 350 में इंस्टॉल कर सकते हो। और इंस्टॉलेशन में आपको एज सच कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, क्योंकि ऑलमोस्ट हर बाइक का जो हैंडल का जो इंचेस में जो ये साइज़ होता है वो ऑलमोस्ट सेम ही होता है, मतलब जो भी डायमीटर वगैरह होता है वो सेम ही होता है। तो इंस्टॉल करने में आपको दिक्कत नहीं आने वाली। बाकी रही बात आप इन्हें खरीदोगे कहाँ, तो 99 RPM करके एक वेबसाइट है, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। ये कोई प्रमोशन नहीं है, बट पता नहीं कैसे मुझे मेल आया था तो मैंने एक बार विजिट किया था, तो मैंने एन वन सिक्सटी और एन टू हंड्रेड के ही handle bar देखे तो उसमें दिख रहा था 500 के अंदर ही पड़ता है। और मैं जाके मतलब ऑफलाइन भी पता किया हूँ बजाज के वर्कशॉप में, तो वो भी आपको इतने का ही पड़ता है। मेरे यहाँ मिला नहीं, बट इंदौर वगैरह मतलब जो भी मेजर सिटीज़ हैं आपको ईजिली मिल जाएगा। तो अब मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप बजाज के ऑफलाइन जो वर्कशॉप्स हैं वहाँ जाके ख़रीदो, तो आपको प्राइस भी अच्छी मिलेगी और साथ में क्वालिटी भी अच्छी मिलेगी। बाकी अगर किसी को ऑनलाइन ख़रीदना हो तो 99 RPM जो वेबसाइट है उसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब जो दूसरा मॉडिफिकेशन है वो फॉग लैम्प्स से रिलेटेड है, मतलब आप अपने headlight के आसपास एक फॉग लैम्प्स यूज़ कर सकते हो, आपके लुक के लिए भी अच्छा है और साथ ही जब आप नाइट राइड करते हो तो भी आपको इससे हेल्प मिलती है। इसकी जो प्राइसिंग है वो डिपेंड करती है कि आपने कहाँ से ख़रीदा है और साथ ही में आप कौन सा ब्रांड यूज़ कर रहे हो। 2000 से लेके 5000 तक में मिलती हैं। वैसे तो अगर आप चाइना मॉडल या फिर कोई और टाइप की जो लोकल ब्रांड्स आती हैं लोगे तो भी आपको सात आठ सौ में ईजिली मिल जाएगा। लेकिन जो मोस्टली आप अभी स्क्रीन में देख रहे हो ये जो फॉग लैंप है वो HJG brand का है और kind of adventure fog lamps इनको बोलते हैं। तो इसकी जो प्राइस है वो 2000 और 5000 के बीच में है। एक्चुअल जो प्राइस है वो मैं आपको स्क्रीन में डिस्प्ले कर दूंगा।
तो अगर आपको इस तरह का भी मॉडिफिकेशन करना हो तो इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और आपके ऊपर है कि आप Amazon से लेना चाहते हो या FLIPKART से। FLIPKART में अधिकतर ऐसा होता है कि Amazon के कंपैरिजन में FLIPKART में जो प्राइसिंग है वो थोड़ा सा कम होती है। अब जो तीसरा मॉडिफिकेशन है वो है अगर आप चाहो तो RPM METER अपने स्टॉक मीटर के बगल में इंस्टॉल कर सकते हो। इस मॉडिफिकेशन को लेकर मुझे बहुत सारे कमेंट आए थे पिछले कुछ वीडियोस में, लेकिन अधिकतर लोगों ने ये कमेंट किया था कि जो स्टॉक मीटर है उसी के साइज़ का RPM METER हो। तो ऐसा कोई मीटर अभी तक तो मतलब अपने यहाँ मतलब ऑनलाइन Amazon या फिर FLIPKART में अवेलेबल नहीं है। अगर आप चाहो तो जो पुराने बाइक्स आती थी उनके RPM जो मीटर्स हैं वो आप इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन इंस्टॉल करने में बहुत सारे टेक्निकल प्रॉब्लम्स आएंगे जिनके बारे में मुझे इतना नॉलेज नहीं है। और अब बात करते हैं कि ये जो RPM METER है वो कौन से ब्रांड का है और आप इसे कहाँ से परचेज कर सकते हो। तो ये एक एनालॉग RPM स्पीडोमीटर है। इसकी जो प्राइसिंग है वो अराउंड Amazon में सेवन नाइन नाइन रुपीज़ की है, मतलब आठ सौ रुपये तक की पड़ती है। और FLIPKART में सेम यही RPM METER आपको पाँच सौ चौरासी रुपये मतलब पाँच सौ नब्बे, लगभग छः सौ रुपये के करीबन पड़ जाता है। तो Amazon और FLIPKART दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप सबको पता है कि कहाँ से लेना है। और इंस्टाग्राम में मैंने एक फ़ोटो देखी थी, मुझे एक सब्सक्राइबर ने ही मुझे सेंड की थी, तो उसमें डुअल मीटर इंस्टॉल किया हुआ था और जिन्होंने पोस्ट किया था वो एक रॉयल एनफील्ड का HUNTER 350 का ही पेज था। तो उसमें कमेंट में बहुत लोगों ने बताया था कि ये जो स्टॉक मीटर है वही एक स्टॉक मीटर उन्होंने और ऐड किया है। लेकिन जब सबसे पहले मैंने देखा तो मुझे लगा ये कि ये थंडरबर्ड है, लेकिन कमेंट में मुझे पता चला कि ये जो स्पीडोमीटर है वो एक वर्किंग है और दूसरा सिर्फ शोकेस के लिए लगाया हुआ है। तो ये सिर्फ एक लुक के लिए है। ये भी चीज़ आप लोग ध्यान रखें कि अगर आप कोई चीज़ लगा रहे हो तो ट्राई करो कि वो चीज़ वर्किंग हो। और मीटर से मुझे याद आया कि मैंने कुछ दिनों पहले ही कुछ मीटर्स लिए थे, एक मीटियोर का था और एक ऐसे ही RPM METER था, बट उसमें BSA लिखा हुआ था, तो वो मुझे सेल करने हैं। अगर आप में से किसी को चाहिए होगा तो मैं उसे चेक करवा के कम्युनिटी पोस्ट कर दूंगा एक कि ये वर्किंग है। तो आपको अगर चाहिए होगा तो मुझे बता देना, मैं आपको उसकी जो फोटोज़ हैं वो आपको डिस्प्ले कर ही रहा हूँ। सो ये हो गया हमारा तीसरा मॉडिफिकेशन। अब जो हमारा चौथा मॉडिफिकेशन है वो headlight से रिलेटेड है। तो अपन ने जो अभी दूसरा मॉडिफिकेशन देखा था तो उन्हीं FOG LAMPS का यूज़ करके एज अ headlight उसने यूज़ किया है। तो जो ब्रांड मैंने बताया था वही ब्रांड है HJG, जो इसकी प्राइस है वो अप्रॉक्स तीन हज़ार पचपन रुपये है। और डिपेंड करता है वही चीज़ कि आप कहाँ से ख़रीद रहे हो और कौन सेल कर रहा है। तो इसकी भी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मोस्टली मैं Amazon की लिंक देता हूँ क्योंकि उसमें थोड़ा सा मुझे कमीशन मिल जाता है। बाकी जो मॉडिफिकेशन था फोर्थ नंबर का, FOG LAMPS को एज अ headlight यूज़ किया हुआ है, मुझे थोड़ा सा यूनिक लगा। और आपको ये मॉडिफिकेशन कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि ये मॉडिफिकेशन HUNTER 350 में थोड़ा सा यूनिक था। तो मैं एक स्टोरी दिखाता हूँ जिसमें लोगों ने पूछा था ओनर से कि ये मॉडिफिकेशन करने का कारण क्या था, तो उन्होंने क्या रीज़न दिया है आप एक बार ज़रूर पढ़ लेना। अब जो हमारा आखिरी मॉडिफिकेशन है वो है टेल लैम्प से रिलेटेड। तो ये जो मॉडिफिकेशन आप देख रहे हो ये मैंने बहुत बार बताया है, पर मैंने CAFERACER से रिलेटेड बताया है, मैंने HUNTER 350 में इंस्टॉल हुए अभी देखा है। तो ये जो मॉडिफिकेशन है वो आपको FLIPKART में AUTOPOWERZ की ब्रांड की पड़ती है छः सौ रुपये की, और Amazon में ऑटो जैप ब्रांड की पड़ती है आठ सौ रुपये की।
तो ये दोनों की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और जो प्राइस डिफरेंस है आप देख रहे हो। और सच बताऊं, अगर आप इसे ऑफलाइन लेने जाओगे तो 500 में ईजिली मिल जाएगा, क्योंकि ये मैंने खरीदा हुआ है और रिटर्न कर दिया था। क्योंकि ये दो तरीके की आती हैं, एक में ये प्रॉपर रेड रहती है और एक में ब्लैक आती है। तो मैंने ब्लैक वाली ले ली थी तो उसका ऐसा लुक अच्छा नहीं आ रहा था। फिर मैंने चेंज करके अपनी जो अभी मेरे caferacer में टेल लाइट लगी हुई है वो मैंने खरीदी थी, तो वो मुझे 600 की पड़ी थी। बट जो मैंने बताया जो डुअल टेल लैंप है ये मुझे 500 की पड़ी थी ऑफलाइन। तो एक बार ऑफलाइन भी आप ट्राई कर लेना, बाकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। सो अब टेल लाइट के बारे में बात हो ही रही है तो लोहित भाई की जो मैंने बाइक की रिव्यू किया था उसमें जो टेल लाइट लगी हुई थी वो आठ सौ चौबीस रुपये की पड़ती है Amazon में और FLIPKART में मिल जाती है। दोनों की मैं लिंक दे दूंगा आपको। एक बार मैं दिखा देता हूँ कि उसका जो लुक है वो कैसा है। तो अगर आप चाहो तो वो टेल लाइट भी अपने HUNTER 350 में इंस्टॉल कर सकते हो। और रिसेंटली मैंने एक और टेल लाइट देखी थी जो कि VAGARY ब्रांड की ही थी, वो लगभग थी बारह सौ रुपये की। तो अगर आपको कुछ नया ट्राई करना है तो उसकी भी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और उसका लुक कैसा है वो मैं आपको स्क्रीन में फ्लैश कर ही रहा हूँ। सो बाकी यही था मॉडिफिकेशन। आई होप ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर इस वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अभी इन फ्यूचर जो भी वीडियोस आने वाले हैं वो HUNTER 350 से ही रिलेटेड रहेंगे। एफ जेड वी थ्री और एफ जेड वी फोर के भी कुछ ओनर्स हैं जिन्होंने मुझसे कॉन्टैक्ट किया है और वो बहुत अच्छे मॉडिफिकेशन उन्होंने किया है, तो उससे रिलेटेड भी वीडियोस आने वाले हैं। तो जो यामाहा के ओनर्स हैं, जो यामाहा वाले हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, वो नाराज़ नहीं हो, मैं जल्दी ही उनसे भी रिलेटेड वीडियोस लाऊंगा। आई होप ये वीडियो पसंद आई होगी। So thank you so much for watching the video guys.